जय हिंद everyone, welcome to Royals Education. Royals Education में आप सभी लोगों का स्वागत है and do confirm that I am visible and audible to all of you. Confirm कीजिए कि हमारी आवाज़ अभी आप लोगों तक अच्छी तरह से पहुंच पा रही है, आप लोग हमें सुन पा रहे हैं, बताइए। Anyone please confirm. Okay, good evening, good evening everyone. ठीक है, दीप्ति मिश्रा क्वेश्चन हमने दिया है, हंड्रेड परसेंट दिया है, सभी का स्वागत है एंड वेरी गुड। चलिए, अंशिका, अंशिका, साक्षी, मनीषा, अजय प्रजापत, सालू, मोस्ट वेलकम, सबका स्वागत है। Deepti Mishra most welcome. Okay, इससे पहले हम आगे बढ़ें, साक्षी का एक प्रश्न था कि क्षैतिज खुदाई क्या होती है और ऊर्ध्वाधर या अनुलंब खुदाई क्या होती है। जय हिंद। आप में से कोई बता पाएगा कि क्षैतिज खुदाई क्या होती है, ऊर्ध्वाधर क्या, ऊर्ध्वाधर खुदाई क्या होती है? इसको पहले हम क्लियर कर देते हैं, उसके बाद पढ़ेंगे important Chalukya rulers of Badami, right. हाँ ठीक है, ठीक है। हाँ, मैं ग्रुप में अभी क्वेश्चन जो मैंने लास्ट में दिया था उसको मैं लिख दूंगा। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे ऊर्ध्वाधर खुदाई की। अच्छा, इंग्लिश में क्या होगा? इंग्लिश में दो चीजें होते हैं, एक होता है वर्टिकल एक्सकेवेशन, वर्टिकल एक्सकेवेशन, और दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशन। कोई बताएगा? या इसको हम कहेंगे अनुलंब खुदाई, अनुलंब खुदाई, और दूसरे को हम कहेंगे क्षैतिज खुदाई। ये ऑलरेडी मैंने पढ़ाया हुआ है ग्रुप में, मेरी जो अनअकैडमी की लिंक पड़ी है उस लिंक को अगर जब आप खोलेंगे, हाँ, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल, तो वहां पे मैंने जब इसके बारे में एक्सकेवेशंस के बारे में बताया था और सिंधु घाटी सभ्यता जब मैं पढ़ा रहा था तो वहां पे मैंने ये खुदाइयों के बारे में बताया हुआ है बहुत अच्छे तरीके से। लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि भाई आप लोग इससे अभी अवगत हैं या भूल चुके हैं। हाँ, हंड्रेड परसेंट ये टॉपिक पढ़ा दिया है साक्षी। जो अनअकैडमी का लिंक है उसको जब आप खोलेंगी तो वहां पे जाके पढ़ना पड़ेगा, राइट। और वो बिल्कुल फ्री क्लासेस हैं। दिक्कत क्या होगी कि वो लोग आपको फ़ोन करेंगे कि खरीद लो, खरीद लो, म-, खरीदना नहीं है, आराम से उसको देखिए, फ़ोन को उनको इवेट कीजिए, मैंने पढ़ाया हुआ है। सीधी बात समझो, अगर हम बात करेंगे वर्टिकल खुदाई की, वर्टिकल मतलब क्या होता है? सीधा। तो किसी जगह पे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, हाँ ये चौप, सब कुछ पढ़ा दिया है साक्षी, ये सब कुछ पढ़ा दिया है, राइट। तो किसी जगह पे अगर आप ऐसे खोदोगी, मान लो कि आप, आप आर्कियोलॉजिस्ट हो, आप पुरातत्वविज्ञ हो, ठीक है, तो आपने क्या किया कि सीधा खोदना शुरू किया, जमीन खोदनी शुरू की, यहां तक खोदने शुरू की, खुद, हाँ ये खोदनी शुरू की, राइट। अब कहीं पे आपको पुरातत्व मिले, फिर वहां से आपने जब खुदाई शुरू की, तो जब आप ऐसे खोदेंगी तो इसको हम कहेंगे वर्टिकल खुदाई। एक ही जगह पे गड्ढा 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 करते चले गए, तो उससे क्या होगा? शुरुआती दौर में मान लो कि कोई इंडस वैली सिविलाइजेशन की, कोई सिंधु घाटी सभ्यता की साइट है, कोई साइट है सिंधु घाटी सभ्यता की, ठीक है, तो वहां पे क्या होगा, जब आप खुदाई करोगी तो आपको कुछ दूरी तक, कुछ दूरी तक सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य मिलेंगे, इंडस वैली सिविलाइजेशन के साक्ष्य मिलेंगे, इंडस वैली सिविलाइजेशन के साक्ष्य मिलेंगे। जो सबसे नई सभ्यता होगी वो ऊपर होगी। फिर आप और भी ज्यादा अंदर खोदोगी तो आपको पता चलेगा, अरे यहां पे तो पहले भी, अर्जुन मोस्ट वेलकम, और, और ज्यादा गहरी खुदाई करोगी तो आपको पता चलेगा कि अरे यहां तो पहले नियोलिथिक लोग के लोग रहते थे, नियोलिथिक पीरियड के लोग रहते थे, नियोलिथिक पीरियड के लोग रहते थे। यानी कि जो पत्थर के औजार मिल रहे हैं, छोटे-छोटे मिल रहे हैं, माइक्रोलिथ मिल रहे हैं, यानी कि नवपाषाण युग के लोग रहते थे, ठीक है। और थोड़ा हम गहरा खोदेंगे तो हमको मिलेगा, अच्छा कुछ मीटर जाने के बाद से, अरे यहां पे तो मेसोलिथिक पीरियड के लोग भी रहते थे। क्लियर? अगर वो लोग वहां पे रहते थे तो, यानी कि मध्य पाषाण युग के भी लोग रहते थे। और थोड़ा और खुदाई करेंगे तो पता चलेगा, अरे यहां तो उससे भी पुराने लोग रहते थे, यानी कि पैलियोलिथिक, पैलियोलिथिक पीरियड के लोग रहते थे। यानी कि आप गहरी गहरी खोदते जाओगी तो आपको क्या होगा, अगर एक जगह पे विभिन्न प्रकार की, अगर एक जगह पे अलग-अलग सभ्यताएं रही हैं तो सबसे ऊपर वाली सभ्यता वो आपको ऊपर में मिलेगी। क्यों? क्योंकि उसके पहले वाली सभ्यताएं तो भाई वो दब गई और उसके ऊपर दूसरी सभ्यता आ गई। जैसे अगर हम 2021 में हैं, आज से 10,000 साल बाद हो सकता है कि जहां पे है वो जमीन नीचे दब जाए, इसके ऊपर दूसरी सभ्यता, यहीं पे दूसरी सभ्यता रहने लगेगी। तो जब खोदेंगे तो पहले हम मिलेंगे।
ठीक है, हाँ राइट। तो जब सीधी खुदाई करते हैं जमीन के अंदर गहरे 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 वर्टिकल, तो दिस इज कॉल्ड वर्टिकल, ठीक है, इसको अनुलंब खुदाई कहते हैं। किसी को कोई डाउट है कि सर मुझे अभी डाउट है, मुझे वर्टिकल एक्सकेवेशन नहीं ये समझ में आया? साक्षी आपका, आपका, आपका ये बात समझ में आ गया? ओके, तो इससे क्या पता चलेगा कि उस क्षेत्र में, उस पूरे क्षेत्र में कौन-कौन से युग के लोग रहते हैं, उस पूरे क्षेत्र की जानकारी आपको इससे मिलेगी। सबको, सबको ये क्लियर हो गया? अब देखो, अब हम बात करते हैं हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशन की। हाँ, ये, ये खुदाई कैसे होगी? ये गहराई में खुदाई होगी। एक ही जगह को पकड़ा, खोदते गए, खोदते गए, खोदते गए, ठीक है, ओके। अब मान लो कि कोई एक जगह है, लंबी चौड़ी सी जगह है, जब इसकी खुदाई लंबाई में करेंगे, मतलब ज्यादा गहराई नहीं, इसको खोदा, हाँ याद आ गया, वेरी गुड, इसको खोदा और एकदम मतलब सीधा सीधा खोदते गए, जो हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन इस प्रकार से होती है, तो ये खुदाई यहाँ पे करी, फिर यहाँ पे करी, फिर यहाँ पे करी, फिर यहाँ पे करी, ऐसे ऐसे खोदते गए, साइड साइड से खोदते गए, खोदते गए, खोदते गए, तो आपको पता चला कि अच्छा खुदाई कर रहे थे तो इंडस वैली सिविलाइजेशन निकली यहाँ से। कोई भी जगह निकल सकती है खुदाई करने पे। मान लो कि सिंधु घाटी सभ्यता निकली, इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिविलाइजेशन। तो जब ये खुदाई करने पे इंडस वैली सिविलाइजेशन निकली है तो अब क्या होगा भाई? अगर गहरी खुदाई करोगे तो हो सकता है कि नीचे कोई दूसरी सभ्यता के अवशेष मिले, लेकिन अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में आपको जानना है तो जितने गहराई तक आपको इंडस वैली मिला है उतने ही गहराई तक जाओ और अब सीधा खोदना शुरू करो, क्षैतिज खोदना शुरू करो, पड़ी हुई रेखा के ऊपर खोदना शुरू करो। जैसे खेतों को खोदते हैं तो खेतों में गहरा गड्ढा थोड़े ना करते हो आप, खेत जोतते हो तो कैसे जोतते हो, या कुदाल से खोदते हैं तो यहाँ से मिट्टी निकाली, फिर यहाँ से मिट्टी निकाली, मतलब सीधे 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 सीधे। तो ऐसे जब खुदाई होती है तो इसको हम कहते हैं क्षैतिज खुदाई। अनअकैडमी पे मैंने बताया था, राइट, ओके। इससे क्या फायदे होंगे कि अगर सिंधु घाटी अगर सभ्यता के बारे में हमने जानने की कोशिश की है, अगर सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने जानने की कोशिश की है तो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित सारी जानकारी आपको मिल जाएगी यहाँ पे। हो सकता है कि कुछ दूर तक आप खुदाई कर रहे हो तो यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, सिटाडेल मिल रहे हैं, ठीक है, पश्चिमी साइड में। थोड़ा सा और आगे खुदाई करोगे तो आपको यहाँ पे कौन सी चीज मिलेगी, निम्न भूमि मिलेगी।
आपको क्या मिला? निम्न भूमि या फिर लोअर सिटी, ठीक है। इस सिटाडेल के ही अंदर आपको सारी चीजें मिल रही हैं, जैसे स्नानागार, ये सब चीजें। मतलब अगर किसी सभ्यता के बारे में विशेष जानकारी चाहिए, सिर्फ उसी सभ्यता के बारे में आपको विशेष जानकारी चाहिए, तो आपको कौन सी खुदाई करनी पड़ेगी? क्षैतिज खुदाई। बताइए साक्षी, डाउट क्लियर हुआ कि क्षैतिज खुदाई क्या होती है, अनुलंब खुदाई क्या होती है? और किसी को कोई डाउट है इसमें? किसी को भी? एनीवन? मनीषा, अंशिका, दीप्ति, शालू, अर्जुन, कोई लोग भी, अजय प्रजापत साहब, सब लोग बताइए कि सब समझ गए हैं। वेरी गुड, ठीक है, यही रिस्पॉन्स चाहिए। मैं चाहता हूं कि भाई, और यही मैं कहता हूं कि अगर आप लोगों के पास कोई भी डाउट है, और ऐसा नहीं हिस्ट्री किसी भी सब्जेक्ट का, हाँ, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हमने सिंधु घाटी सभ्यता को दे दिया, सिंधु घाटी सभ्यता का एग्जाम्पल दे दिया। भाई अगर हमें सिंधु घाटी सभ्यता इतने गहराई तक मिल गई है तो अब हम वहां से एकदम क्षैतिज खुदाई खोदना शुरू करेंगे, राइट। अगर इंडिया में हमें इसका एग्जाम्पल देखना है तो मान लो आलमगीरपुर में जाकर के खुदाई देखो, मेरठ में, मेरठ के पास जो सिंधु घाटी सभ्यता के, तो वहां पे सारी खुदाई ऐसे ही की गई है, जितनी गहराई तक मिला उसी पे, ठीक है। कांति सिंह, यू अंडरस्टूड? चलो, कोई भी खुदाई अगर मान लो कि अभी कोई भी खुदाई, चलो तो आप लोग कोई सा भी प्रश्न, हाँ मैंने आपका आंसर चेक कर लिया है, जो प्रश्न भेजा है उसको मैं बता दूंगा। सो आई होप कि एवरीबॉडी इसको बहुत अच्छे तरीके से समझ गए और समझ जाना चाहिए, ठीक है। तो किसी भी प्रकार का प्रश्न हो आप लोग भेजिएगा मुझे कि सर ये मुझे नहीं, कोई भी डाउट एनी सब्जेक्ट, तो मैं कोशिश करूंगा जो जो मुझे आता होगा मैं बता ही दूंगा, नहीं आता होगा तो मैं कह दूंगा कि भाई नहीं आ रहा है, मुझे उसमें कोई शर्माने की बात नहीं है। चलो, हाँ गलती नहीं बताऊंगा आपको मैं, ये है। चलिए, Important Chalukya Rulers of Badami, Badami के प्रमुख चालुक्य शासकों की अब हम बात करेंगे। कल हमने बादामी के जो भी चालुक्य शासक थे उनके बारे में हमने पढ़ा था।
और क्या-क्या उनके इतिहास रहा है उसके बारे में पढ़ा है। इतिहास नहीं, क्या-क्या स्रोत रहा है कि भाई अगर आप चालुक्यों का इतिहास पढ़ते हैं तो कहाँ हो सकता है गलती लिख दिया हो, तो हम कहेंगे कि नहीं सर गलती नहीं लिखा है। तो पूछा जाएगा क्या साक्ष्य हैं, बताइए, प्रूव कीजिए क्या साक्ष्य हैं। तो आपको कल हमने इन साक्ष्यों के बारे में लिखवाया था कि भाई चालुक्य डायनेस्टी इन जगहों पे थी, वातापी से सबसे पहले हमें चालुक्य मिले थे। वाकातकों के बाद 250 सीई से 500 सीई तक वाकातक थे, 250 ईस्वी से लेकर के 500 ईस्वी तक वाकातक थे। वाकातक हमारे गुप्तों के समकालीन थे। इन वाकातकों के बाद कदम्ब आए हैं, कदम्ब, कदम्ब शासक थे। इन्हीं कदम्बों के यहां हमें सामंत के रूप में चालुक्य काम करते थे। चालुक्य काम करते थे भाई, तो जयसिंह थे और रणराग थे शुरुआती दौर के राजा। लेकिन हम जानते इतिहास में किसको हैं जिसने महान काम किया हो। If you do not do the great things, पुराने समय में भी आज में भी, तो कोई नहीं पूछेगा। किसी को क्या मतलब है Yeshwant Singh कौन है, किसी को क्या मतलब है कि सालू कौन है, दीप्ति कौन है, कांति कौन है, अजय कौन है। लेकिन हो सकता है कि आपके गांव से बाहर या गांव में ही लोग नहीं जानते होंगे, राइट। लेकिन आप में से एक आईएएस बन जाओ, एक पीसीएस बन जाओ, कोई भी एक अधिकारी बन जाओ, देखो उस गांव के क्या, जब आप बन जाओगे तो फिर वो कहीं पे बहुत अच्छा काम करोगे तो आपके जिले के लोग कहेंगे कि अरे मेरे गांव के हैं वो, हाँ मेरे ही जिले के हैं, ऐसे कहते हैं। तो होता क्या है कि जो बिल्कुल ऐसा ही होता है अर्जुन। अब मैं, मैं क्या कहता हूं, मैं कहता हूं कि भाई मैं बिहार के रहने वाला हूं और मेरे घर से सात किलोमीटर दूर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, मेरे जिले के थे, राइट, मेरे ब्लॉक के हैं, जीरादेई मेरा ब्लॉक है, राइट, तो मेरे ब्लॉक के हैं। तो मैं कह रहा हूं क्यों, क्योंकि महान व्यक्ति थे। तो वैसे ही जयसिंह को और रणराग को किसी ने नहीं जाना। क्यों नहीं जाना भाई? क्योंकि सामंत थे। किसको जाना? तो रणराग के पुत्र Pulakeshin I को लोगों ने जानना शुरू किया। इतिहास किसको जानता है? जो बड़ा कोई तीर मार दे, नहीं तीर मारोगे कोई नहीं पूछेगा, राइट। इसलिए क्या हो, कोई बड़ा तीर मारो, अच्छे तरीके से पढ़ाई करो, कुछ हो जाओ। क्लियर है? तो Pulakeshin I से हम पढ़ना शुरू करते हैं। अब देखो Pulakeshin I जो है वो गद्दी पे बैठा था भाई फाइव थर्टी, 535 में ही। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि भाई गद्दी पे बैठते ही राजा, ऐसा नहीं है।
राइट। सो 535 एडी में गद्दी पे बैठा, तो गद्दी पे बैठते ही राजा नहीं, पहले सामंत रहा होगा, तो उसके पुराने पीरियड को हम नहीं मानते हैं। जब से वो राजा हो गया होगा तब से Pulakeshin I के बारे में हम जानते हैं। तो आज जो हम पढ़ेंगे Pulakeshin I, Kirtivarman और Mangalesha के बारे में पढ़ेंगे, राइट। और ये जितने भी Pulakeshin I, Kirtivarman, Mangalesha, Pulakeshin II, Vikramaditya one, Vinayaditya, Vijayaditya, Vikramaditya two, Kirtivarman two, ये सारे के सारे हैं, प्रथम चौधरी मोस्ट वेलकम, ये सारे के जो सारे हैं, इन सभी को हम क्या कहते हैं? इन सभी को हम कहते हैं बादामी के चालुक्य। क्या कहते हैं? बादामी के चालुक्य। क्लियर है? अब इनके बाद से हम Pulakeshin II के बाद हम देखते हैं कि भाई Pulakeshin II के बाद ये जो बादामी के चालुक्य हैं वो उसके बाद जो हुए वो कहलाए कल्याणी के चालुक्य। अच्छा प्रथम, ओके ओके <laughs> साक्षी हैं, चलो वेरी गुड, ठीक है। तो उसके बाद जो नीचे के चालुक्य हैं उनको हम कहते हैं कल्याणी के चालुक्य। अच्छा भाई, Kirtivarman II के बाद ये हार गए। दंती दुर्ग था एक राजा राष्ट्रकूटों का, राष्ट्रकूटों का एक राजा था दंती दुर्ग। इसने क्या किया, इस Kirtivarman II को हरा दिया और गद्दी पे हरा के वहां से राष्ट्रकूट मिले 755 के बाद। तो आप सोचोगे कि सर क्या चालुक्य खत्म हो गए? नहीं, चालुक्यों जो बादामी के चालुक्य थे ये खत्म हो गए। अब इन्हीं के कोई वंशज थे या नहीं थे? इन्हीं के वंशजों में हमें काफी लेटर पीरियड में थोड़ा सा आगे चल के हमें दूसरे लोग देखने को मिले जिनको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, दो चालुक्य मिले। एक हो हुए पश्चिमी चालुक्य जिनको हम वेस्टर्न चालुक्य कहते हैं, ये कल्याणी के ही थे। तो बाद में इन्होंने अपनी राजधानी कहां बनाई? मान्यखेत में बनाई। और इन्हीं के एक दूसरे हिस्से एक भाई जिनको हम कहते हैं वेंगी के चालुक्य। आप सब लोगों को कल याद होगा कि मैंने बताया था कि सर तब क्या ये चालुक्य नहीं है? नहीं, अगर मैं आपको बादामी के चालुक्य पढ़ा रहा हूं तो आप सिर्फ पढ़ेंगे कहां तक? Kirtivarman II तक। बाद वाले चालुक्य हैं या नहीं हैं उससे मतलब नहीं है, ये चालुक्य ही हैं, लेकिन इन ए, एक को कहते हैं पश्चिमी चालुक्य और दूसरे को कहते हैं वेंगी के चालुक्य।
ठीक है, ये बिल्कुल वैसे ही है कि Yeshwant Singh परिहार आपको कहते हैं कि भाई मैं गुर्जर प्रतिहार वंश से संबंधित हूं, किसी को पता वता है नहीं, मेरे पास प्रूव करने को भी कुछ नहीं है। हो सकता है कि जेनेटिक्स डीएनए को चेक करोगे तो शायद मिले, राइट <laughs> शायद मिले, नहीं तो नहीं मिलेगा। क्लियर है? तो अभी जो हम पढ़ेंगे चालुक्यों के बारे में, सिर्फ बादामी के चालुक्यों के बारे में पढ़ेंगे। हाँ, तो क्लियर। अब देखो, फिर हमने चालुक्यों के, अभी हम रिकैप कर रहे हैं ताकि आप पढ़ाई में थोड़ा सा फोकस हो जाए, जो कल भूल चुके हैं अचानक से कोई ऐसा ना लगे, राइट। तो आपको पता हो गया कि कौन कौन से कहां कहां के चालुक्य थे। भाई बादामी के चालुक्यों में हम सभी ये Pulakeshin one, Kirtivarman, Mangalesha, Pulakeshin two, सबको हम काम काउंट करते हैं। Pulakeshin I के बाद के जो चालुक्य हुए हैं वो कहां पे हमारे कल्याणी के चालुक्य कहलाए, और बाद में ये सभी मतलब बादामी के चालुक्यों में ही आएंगे क्योंकि ये एक ही ब्रांच है। बाद में यही जो कल, कल्याणी के चालुक्य जब हार करके खत्म हो गए, राष्ट्रकूटों का शासन हो गया, तब धीरे धीरे वहां पे बाद में जाकर के कल्याणी के ही जगहों पे मान्यखेत या पश्चिमी चालुक्य दिखे और वेंगी में, वेंगी में पूर्वी चालुक्य दिखे। ठीक है, पूर्वी चालुक्य चोलों के दुश्मन, चोलों के मित्र थे, चोलों के मित्र थे और पश्चिमी चालुक्य चोलों के दुश्मन थे, राइट। और हमने क्या बताया था भाई ये कौन लोग हैं, तो अलग-अलग विद्वानों का इनके बारे में अलग-अलग मत है। अगर हम देखें कल्याणी के चालुक्यों के राज कवि जो थे जिनका नाम था बिल्हण, उन्होंने एक लिखा है विक्रमांक चरित्र। विक्रमांक चरित्र में उन्होंने यह बात लिखी है कि जो चालुक्य थे वो अयोध्या के रहने वाले थे, अयोध्या के रहने वाले थे और कौन थे? चंद्रवंशी क्षत्रिय थे, राजपूत, राइट, चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। अब राजपूत शब्द का यूज नहीं करेंगे, आप बस कहेंगे चंद्रवंशी क्षत्रिय हैं। कहां के हैं? अयोध्या के हैं। कौन लिखता है? तो बिल्हण लिखता है। बिल्हण कौन है? तो ये कल्याणी के चालुक्यों का राजकवि था जिसने कि विक्रम चरित्र की रचना की है। क्लियर है? ओके। तो बाद में लेटर चालुक्य, चालुक्यों के जो इंस्क्रिप्शन है, कौन से इंस्क्रिप्शन? तो पुलकेशिन प्रथम का जो इंस्क्रिप्शन है बादामी का अभिलेख, वो कहता है कि भाई एंसेस्ट्रल होम है ये, ठीक है, एंसेस्ट्रल होम अयोध्या के रहने वाले हैं। But all these have been done to, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये सारी बातें न हो, अयोध्या भाई साउथ में है, कहां से चले गए? तो भाई हो भी सकती है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, राइट? क्योंकि हिस्ट्री तो ऐसी ही है ना, लोग तो माइग्रेट करते रहे हैं। अभी हमसे पूछोगे लास्ट क्लास में कौन कौन पूछ रहे थे, एक पूछ रहे थे सर आप कहाँ के हो, तो भाई हम तो बिहारी हैं, बिहार के हैं। लेकिन आप पूछोगे कि सर कहाँ के, मतलब कैसे, तो मैं कहूंगा कि भाई हमारे पूर्वज 300 साल पहले राजस्थान से जोधपुर से आए थे, तो हो सकता है कि इनके भी पूर्वज अयोध्या से शिफ्ट हो गए हों। तो हिस्ट्री बहुत ही फ्लेक्सिबल चीज है, फ्लेक्सिबल चीज है, खासकर ancient history. क्लियर? हाँ, तो for getting respect and protection, respectability, legitimacy, ताकि लोग उनका सम्मान करें, तो हम क्या कहेंगे कि भाई ये कहाँ के हैं, तो इन्होंने बादामी के अभिलेख में लिखा है कि ये अयोध्या के हैं, चंद्रवंशी क्षत्रिय हैं, राइट? ओके। दूसरा, अब जो स्मिथ है, एक हिस्टोरियन स्मिथ है, स्मिथ कहता है कि भाई ये विदेशी उत्पत्ति की है। विदेशी उत्पत्ति किससे संबंधित है? तो गुर्जर प्रतिहारों से संबंधित है। अब गुर्जर प्रतिहार, आप सोचोगे सर गुर्जर है या, हाँ हिस्ट्री है, कुछ भी हो सकता है, स्पेशली ancient history में, क्योंकि वहां पे क्या पता चलता है। अभी अभी जो मैंने आपको खुदाई बताई, तो खुदाई से जो जानकारी निकली, लोग उसी से हिस्ट्री को क्रिएट करते हैं, रिक्रिएट करते हैं, सोचते हैं कि अच्छा ऐसा हुआ होगा, अच्छा ऐसा हुआ होगा, तो कहानी तो जो बना लो। क्लियर? तो अगर चालुक्यों को देखोगे तो <clears throat> Smith है, स्मिथ, स्मिथ लिखता है कि भाई गुर्जर प्रतिहार थे। अब आप सोचोगे सर गुर्जर या प्रतिहार, नहीं नहीं, अयोध्या में कोई भी प्रूफ नहीं मिला है चालुक्यों का, <laughs> राइट, कोई प्रूफ नहीं है। सो, अगर जो स्मिथ है, स्मिथ कहता है कि भाई ये गुर्जर प्रतिहार हैं। अब आप सोचोगे सर गुर्जर हैं या प्रतिहार यानी परिहार जो मैं हूं वहां वो राजपूत हैं, तो मैं कह रहा हूं गुर्जर प्रतिहार हैं। हो सकता है कि गुर्जर प्रतिहार एक ही लोग हों, हो सकता है कि उसमें कि जो प्रिंसली, जो थोड़े पैसे वाले, जो थोड़े शासक टाइप के हों वो प्रतिहार हो गए हों, जो आम लोग हों वो गुर्जर हो गए हों। तो यही स्मिथ कहता है कि हूणों के साथ जब हूणों ने आक्रमण किया भारत पे, हूण आए, तो उसी समय खीजर नाम की एक कबीलियाई जाति भारत में आई, जिन्होंने राजस्थान एवं मालवा के क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया और बाद में ये गुर्जर प्रतिहार कहलाए। गुर्जर प्रतिहार क्योंकि गुर्जर प्रदेश वाले हिस्से, गुर्जर प्रदेश राजस्थान को कहते थे, वहां वहां पे ये रहते थे। और इन्हीं गुर्जर प्रतिहारों की एक शाखा थी जिनको कि हम चप कहते हैं, चप। और ये जो चप हैं वही आगे जाकर के चालुक्य कहलाए।
ठीक है, क्लियर है हर्ष, अंडरस्टूड कि कौन है? हाँ, अयोध्या में इनका कोई भी प्रूफ नहीं है, ये बस सम्मान पाने के लिए और ऐसी चीजें पाने के लिए कहते हैं, राइट। अब देखो, तो ये जो वेस्ट, जो इनका पश्चिमी उत्पत्ति का सिद्धांत है स्मिथ के द्वारा दिया हुआ, ये भी अमान्य है, इसको भी लोग नहीं मानते। तीसरा जो है, तीसरा, तीसरा इतिहासकारों का मानना है कि चालुक्य भाई ना अयोध्या से आए हैं और ना ही गुर्जर प्रतिहारों से संबंधित है, मध्य एशिया से भी नहीं है। कहां से है भाई? तो चालुक्यों के बारे में कहा गया यही लोकल कन्नड़ वाले थे, राइट। जैसे नहीं कि भाई मेरठ की मिठाई है और कह रहे हैं कहां से है, तो बोले मैक्सिको से आई है। मेरठ में मिठाई बनाई, कहा कि मैक्सिको से आई है, तो वही हुआ कि भाई ऐसे नहीं है, इधर मेरठ में उस हलवाई के यहाँ बनी है, राइट। फिर यही चालुक्यों के बारे में, और सच बात यही है कि कहीं के थे नहीं, वहीं के कन्नड़ बगल में के थे, कन्नड़ पीपल थे जो कि कदम्बों के यहाँ पे रहते थे। बाद में जब ये पावर में आए, यस दिस इज करेक्ट, बाद में ये जब पावर में आए तो इन्होंने ब्राह्मणों का साथ लिया और कहा कि यार हमें क्षत्रिय बता दो, तब जाकर के लोग हमारे थोड़ा इज्जत देंगे। क्षत्रिय बताओगे तो लोग कम से कम के भाई हुकुम है, बाबू साहब हैं, राइट। तो इसलिए इन्होंने कहा, और सच्चाई जो है यही है कि कहीं अयोध्या अयोध्या के नहीं थे, ना ही गुर्जर प्रतिहारों से संबंधित थे और ना ही गुर्जर प्रतिहार विदेशी हैं, वो भी यही के हैं, राइट। हाँ, या हो भी सकता है कि गुर्जर प्रतिहार विदेशी हों, क्योंकि अगर हम बात करते हैं कि शक, हूण, कुषाण, तो ये भारत में आए, ये विदेशी थे, भारत में आए, लेकिन कभी आपने सुना है कि ये भारत से बाहर चले गए? कभी ये भारत से बाहर नहीं चले गए, राइट। समझ रहे हो ना दीप्ति, अंशिका, शालू, कांति सिंह, प्रथम और साक्षी, आप सभी जानते हो, हर्ष, सभी आप जानते हो कि शक, कुषाण, हूण, राइट, पार्थियन, पहलव सभी भारत में आए, लेकिन भारत से बाकी बाहर कभी गए नहीं। ये ग्रीक क्या हुए, ये हमारे सोसाइटी में एकदम एमलमेट हो गए, हमारा हिस्सा हो गए, राइट। हो सकता है कि मैं अगर, आ, अगर क्या नाम है कि प्रतिहारों से संबंध रखता हूं तो हो सकता है हूणों के साथ आया होऊंगा। और ये ज्यादातर जो ये जो जातियां हैं, जो हूण, शक, कुषाण, ग्रीक, वो आप पर, आपके ऊपर वाले कास्टों में ज्यादा मिलेंगी, मतलब ब्राह्मणों में, ब्राह्मणों में, राजपूतों में, जाटों में, राइट। आप देखोगे ना लंबे चौड़े शरीर के, लंबे चौड़े, राइट, गोरे गोरे, राइट। <laughs> ये जो आ, ये जो शारीरिक ढांचा है देखने का, वो आपको इन्हीं लोगों में मिलता है। क्लियर है?
समझ रहे हो? तो इसीलिए स्मिथ का भी कहना जायज हो सकता है। लेकिन चलो अब अलग-अलग सिद्धांतों को हम रखेंगे पीछे। इतिहास मानता है किसको? साक्ष्यों को। इतिहास मानता है किसको? साक्ष्यों को। प्रूफ माँगता है। तो प्रूफ हमारे पास दो ही हैं। एक प्रूफ है जो कि बिल्हण का लिखा हुआ विक्रमांक चरित्र, जिससे पता चलता है कि भाई ये चंद्रवंशी क्षत्रिय थे, तो आपको मानना पड़ेगा क्योंकि वो साहित्यिक स्रोत है, दैट इज लिटरेरी एविडेंस. भाई कोर्ट में जाओगे, कोर्ट में जाओगे और अंशिका ने कहा कि सालू ने मेरा, सालू ने मुझे आ, क्या नाम है, मुझे थप्पड़ मार दिया, ठीक है, तो थप्पड़ मारा तो भाई क्या प्रूफ है? तो कोई प्रूफ नहीं है। तब भाई आएँगे वहाँ पे कौन वाले? सीआईडी वाले। उसके बाद से क्या करेंगे, यहाँ से पूरा निशान का वो लेंगे तुरंत, अगर मुँह धोई नहीं हो तो फिर वहाँ पे सालू के उंगलियों के निशान खोजे जाएँगे, सालू के उंगलियों के निशान खोजे जाएँगे कि अच्छा, तब सालू की उंगलियों के निशान अगर मिल गए तो फिर सालू पकड़ी गई, सालू ने थप्पड़ मारा है। अब सालू तुरंत कह देंगी, सालू ने तुरंत कह दिया कि नहीं मैंने थप्पड़ मारा है, मान लेते हैं, लेकिन एक और केस करो कि इसने मुझे दो थप्पड़ मारा था तब मैंने इसको मारा, तो भाई फिर से वो चेक करेंगे तो भाई सालू के मुँह पे निशान खोजा जाएगा, तो अंशिका के <laughs> दोनों ही गालों पे निशान मिलेंगे, तो भाई होगा कि नहीं भाई अंशिका दोषी है, तो अब अंशिका फंस गई, लो उल्टा हो गया। तो हिस्ट्री किस बात को मानती है? साक्ष्यों को। तो हमें दो साक्ष्य मिले हैं, एक मिला है लिटरेरी, ठीक है, हाँ ठीक है, <laughs> एक मिला है लिटरेरी साहित्यिक जो कि बिल्हण का है। बिल्हण का साक्ष्य है कि किसमें, विक्रमांक चरित्र में उसने लिखा है कि चंद्रवंशी क्षत्रिय है, तो मानना पड़ेगा, राइट। और दूसरा बादामी का अभिलेख जिसमें यह बात लिखी है कि भाई चालुक्य जो थे वो मानव्य ग्रोथ के थे और चंद्रवंशी क्षत्रिय हैं, तो आपको यह बात माननी पड़ेगी। क्लियर है एवरीबॉडी? ओके। चालुक्यों के इतिहास के स्रोत मैंने बताया था एहियोल में है, Pulakeshin I का, जिसमें कि हमें पता चलता है कि 634 एडी में एक युद्ध हुआ था और उस युद्ध में, उस युद्ध में उसने हराया था किसको? हर्षवर्धन को। प्लस उसके बाद से चालुक्यों की हिस्ट्री के बारे में भी बताया गया है और कॉन्टेम्प्ररी दूसरे शासकों के भी बारे में बताया गया है। बादामी का इंस्क्रिप्शन Pulakeshin I के बारे में बताता है। महाकूट का अभिलेख Kirtivarman I के बारे में बताता है, फिर Mangalesha के भी बारे में बताता है, ये अदर सोर्सेज भी हैं, राइट। तो ये चीजें हमने कल बहुत ही अच्छे से पढ़ लिया था। आज उसके आगे पढ़ेंगे कुछ राजाओं के बारे में। पढ़ते हैं, शुरू करते हैं हम Pulakeshin I से।
मैंने आपको क्या बताया कि पुलकेशिन प्रथम गद्दी पे कब बैठा था? तो 535 में, 535 बीसी में, बीसी बोल रहा हूं sorry, AD, all the times are in AD या सी ईस्वी में गद्दी पे बैठा। शुरुआती दौर में हो सकता है वो भी सामंत रहा हो। और किसके सामंत थे ये? तो सामंत थे ये हमारे कदम्ब, कदम्बों के, ठीक है, इसने ये कदम्बों का सामंत था। दूसरा, इसको माना जाता है कि पूरे बादामी के जो चालुक्य हैं इनका संस्थापक, बादामी के चालुक्यों का संस्थापक कौन था? तो Pulakeshin I था। क्यों, क्यों Pulakeshin I था? क्योंकि हमेशा महान व्यक्ति ही गिने जाएंगे, राइट। अगर, अगर कल के दिन, हाँ, कदम, कदम्बों के सामंत थे, क्योंकि पहले वालों के नाम नहीं गिने जाएंगे, क्योंकि मान लो कि कांति कल के दिन अगर आईएएस बन जाए तो सिर्फ लोग कांति को जानेंगे, आपके पिता को नहीं जानेंगे। क्लियर? तो इसलिए Pulakeshin I जो है, he was the founder of the dynasty, Badami का चालुक्य था ये, ठीक है, इसी ने हराया होगा। तो अब कैसे हराया होगा, तो यह बात हमें यहां से मिलती है। चलो, Pulakeshin I, so founder of the Chalukya dynasty, he established a small kingdom with Vatapi as its native capital. बादम, बातापी में इसने सबसे पहले इस वंश की स्थापना की। किसने? Pulakeshin प्रथम ने। और इसके बारे में जो खास बात है वो क्या है Pulakeshin प्रथम के बारे में? तो सबसे पहले ये खास बात है कि इसने, ये था कदम्बों का सामंत। किसका सामंत था ये? कदम्ब शासकों का, मतलब कि फ्यूडल ऑफ, फ्यूडल या feudatory, feudatory of Kadamba rulers. He was the feudatory of Kadamba rulers. तो भाई कदम्ब शासकों का ये सामंत था। और उसके बाद क्या किया भाई? उन्हीं को मार दिया होगा। कदम्ब शासकों का सामंत। और पिता का नाम क्या था? What was the name of his father? तो पिता का नाम था रणराग। रणराग, ठीक है, रणराग, यानी कि यहां पे हम लिख देते हैं भाई रणराग का पुत्र था। रणराग का पुत्र, रणराग का पुत्र था और कदम्ब शासकों का सामंत था। फिर इसने क्या किया?
कि और कब से कब तक रहा, तो ये कहते हैं कि शुरुआती दौर से ये मतलब सामंत रहा होगा। बाद में इसने क्या किया कि एक युद्ध हुआ 550 एडी में, 550 एडी में, राइट। अब ये मजबूत होगा, मजबूत होकर के इसने कदम्ब शासकों का सामंत में पहले थोड़ा सा इज्जत बनाया होगा, फिर जब ये मजबूत हो गया तब इसने क्या किया, 550 एडी में डिफीट कर दिया। ही डिफीटेड हुम, पेन सिलेक्शन में बार बार, इन 550 एडी, 550 एडी में इसने डिफीट कर दिया, defeated Kadamba ruler, Kadamba ruler who, Harivarman, Harivarman, Kadamba शासक हरिवर्मन को इसने हरा दिया, ठीक है, और हरा करके बादामी को अपना कैपिटल बनाया। तो हिंदी में भी लिख लीजिए कि इसने 550 एडी में, 550 ईस्वी में कदम्ब शासक, शासक किसको, कदम्ब शासक हरिवर्मन को हराकर, हरिवर्मन को हराकर बादामी में, बादामी में स्वतंत्र, स्वतंत्र चालुक्य साम्राज्य की स्थापना की, चालुक्य साम्राज्य की स्थापना की। और देखो जब भी, जब भी आप क्या होगे कि जब भी आप धीरे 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 मजबूत होने लगते हो तो आप क्या करते हो, now you started challenging people. हम्म, जब भी आप मजबूत होने लगते हो तो आपको अपने शक्ति पे घमंड होने लगता है, राइट। मैं क्या था कि व्हेन मैं दसवीं, दसवीं तक जब पढ़ता था तो मैं बहुत सीधा था, बहुत सीधा, मतलब पढ़ने लिखने में अच्छा था, ठीक था, और उतनी हाइट नहीं थी, और मैं मतलब सीधा था, लोगों से लड़ाई झगड़े नहीं करता था। फिर मैं क्या किया, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे कोई सामंत, कोई शासक जो है कैसे मजबूत होता है। फिर मैं क्या हुआ कि फिर मैं जब इंटरमीडिएट में गया उसके बाद से तब जिम विम नहीं आया था, तो मैं क्या किया कि भाई अकेले से खूब मेहनत करता था, बहुत मतलब दंड बैठक उठक बैठक लगाते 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 लगाते, फिर क्या हुआ कि अब मेरे साथ जो भी लोग होते थे मैं उनसे मतलब तुरंत उनको ठोकने लगता, लड़ना है क्या, लड़ना है क्या, राइट। <laughs> तो जब भी कोई ताकतवर होगा तो उसका क्या होगा कि slowly slowly he will start challenging the people, right. तो सेम काम इस Pulakeshin I ने किया, ताकतवर हो गया, इसने हरिवर्मन को हरा दिया और फिर लोगों को लगा ठोकने, ओह लड़ेगा लड़ेगा मेरे से, राइट। और तब इसने क्या किया, अश्वमेघ यज्ञ किया। हाँ ऐसा होता है, this happens. जब आप थोड़े मजबूत हो जाओ तो you will start challenging people. अगर कौन है, Arjun you are there, Ajay साहब, चलो कोई लड़के हैं जो जिम विम जाते होंगे वो बताएंगे। शुरुआती के 10-15 दिन जब जिम में जाओगे तो, अ, पहले तो दर्द होगा, फिर थोड़ी देर अपने आप में मतलब एक गलत फहमी आ जाएगी कि मैं बहुत ही मजबूत हूं। तो फिर आप क्या करोगे कि आप फिर दूसरे से <laughs> अर्जुन कभी जिम गए होगे तो ये बात आपको पता होगी, शुरुआती के 15-20 दिन जब थोड़े हाथ पांव खुल जाते हैं, थोड़ा-थोड़ा लगता है कि भाई मसल बनने लगे, तो आप दूसरे को चैलेंज करने लगते हो। Same this Pulakeshin, Pulakeshin I जो है सेम इसने काम किया, right. What he did, then he, he performed, he performed Ashwamedha Yajna. हाँ, जब कोई उठा के पटक देगा तब समझ में आ जाएगा। <laughs> चलो सॉरी, ही परफॉर्म्ड अश्वमेध, अश्वमेध यज्ञ, यज्ञ to establish, to establish his superiority या फिर सोवरेनिटी। ये क्या है? ये युद्ध करना, सोवरेनिटी। ये युद्ध करना क्या है? अश्वमेध यज्ञ करना क्या है? अच्छा अच्छा, बिल्कुल, सालू ने अगर किया है तो फिर पता होगा। हम्म, अश्वमेध यज्ञ करना क्या है कि भाई पहले छोटे सामंत थे, फिर हरिवर्मन को हरा दिया, फिर क्या किया, अश्वमेध यज्ञ किया, घोड़ा छोड़ दिया और बोला कि भाई अगर किसी को दम है, if somebody want to mess with me, come on, मेरे घोड़े को रोक के दिखाओ। तो भाई घोड़े को किसी ने नहीं रोका और मजबूत शासक हो गया, राइट।
अगर घोड़े को किसी ने नहीं रोका तो फिर मजबूत शासक हो गया। जहां जहां तक घोड़ा गया वो वो जगह उन लोगों ने वैसे ही इससे हार मान ली। सो यही इसने काम किया। तो उसने Pulakeshin I ने हाँ, सो Pulakeshin I ने अपनी प्रभुसत्ता को, प्रभुसत्ता को साबित करने के लिए, साबित करने के लिए क्या किया भाई? अश्वमेघ यज्ञ किया। अश्वमेघ बोला कि अगर किसी में दम है, if anybody want to mess with me, just stop my horse and just feel the heat कि मैं क्या फिर हाल करूंगा। लेकिन भाई लोग डरे हुए थे, किसी ने उसका घोड़ा रोका नहीं, नहीं रोका भाई <laughs> के लिए अश्वमेध किया, अश्वमेध यज्ञ किया। क्लियर है? अब लोग ये सोचते थे कि अश्वमेध करने से क्या होगा सर, अश्वमेध यज्ञ करने का मतलब बहुत बड़ा है, ठीक है। Then ruled कब से कब तक किया? वास्तव में 543 में तो वो धीरे-धीरे अपने आप को मतलब, अ, ताकतवर बताना शुरू किया होगा, बट शुरुआती दौर में ही रूल्ड फ्रॉम 535, दोनों ही समय याद रखना है, एडी टू 566 एडी और 560, हाँ 566 एडी। क्लियर है एवरीबॉडी? डाउट्स क्लियर? बोलिए। हम्म, अब देखो कि कहां से इसके बारे में क्या साक्ष्य है, कौन बताएगा? तो देखो inscription of inscription of Badami, the inscription of Badami, inscription of Badami कब लिखा गया है भाई? 543 में। Inscription of Badami gives accounts of, gives accounts of Pulakeshin I. 543 ईस्वी में उसका एक अभिलेख आया है, उसमें कुछ बातों की जानकारी इस Pulakeshin I के बारे में, Pulakeshin I के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, ओके। इसी में लिखा है कि भाई ये, आ, क्या थे, मानव्य गोत्र के चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। सो हम लिखेंगे कि बादामी के अभिलेख, Pulakeshin, हाँ, होल एरिया पर रूल करने के लिए। पुलका, प-, Pulakeshin बादामी के अभिलेख, बादामी, बादामी कहाँ है? कर्नाटक में, ठीक है। तो बादामी के अभिलेख Pulakeshin प्रथम के, Pulakeshin बादामी के अभिलेख आप लिख लो कि 543 ईस्वी के बादामी के अभिलेख Pulakeshin प्रथम का उल्लेख करते हैं, का उल्लेख करते हैं, ठीक है, ओके। ये तो हो गया इसके बारे में। थोड़ा सा और भी पीछे जो मैं ये जानकारी है इसको भी इसमें आप इंक्लूड कर सकते हैं। Founder of the dynasty built major Hindu temple in Aihole, Badami and Pattadakal. हाँ, तो यहां पे यह बात जरूर लिखिए कि इसने कहां कहां पे बिल्ट मेजर हिंदू टेम्पल, यानी कि यहीं पे लिख देता हूं मैं या वहां पे ले चलते हैं। Built major Hindu temple in Aihole, 1 minute and so, एक मिनट रुकिए, जस्ट ये चीज उठा के वहीं ले चलते हैं। ओके, तो ये हम ले आए यहां पे, क्लियर। तो सीधी सी बात है, बिल्कुल ही ये सभी मंदिर कर्नाटक में है और कर्नाटक में ही अलग-अलग क्षेत्रों में है। ऑल आर इन कर्नाटका, ठीक है। तो इसने क्या किया भाई, इसने ऐहोल में, ऐहोल इसने एहोल में, बादामी में एवं पत्तकल, पत्तकल में बृहत हिंदू मंदिर बनवाए, हिंदू मंदिर बनवाए। ये भी जानकारी आपको मिल गई। दूसरा, और भी इसको कुछ उपाधियाँ मिली हैं। इसको क्या-क्या कहा गया है भाई? इसको कहा गया है सत्यश्रय, इसको, इसे सत्यश्रय, सत्यश्रय वल्लभ और धर्म महाराज, नहीं, अभिलेखों में, अभिलेखों में अभिलेखों में इसे सत्यश्रय वल्लभ धर्म महाराज बताया गया है। क्लियर है यहां तक? This is every information about Pulakeshin one. अब इससे ज्यादा आपको मेंस में भी नहीं आएगा, <laughs> राइट? इससे ज्यादा जानकारी आपको मेंस के लिए भी नहीं लिखनी है। दिस इज कंप्लीट, ठीक है? <clears throat> किसी को कोई डाउट है? रणराग का पुत्र था, 535 ईस्वी में गद्दी पे बैठा, सामंत था पहले, 543 तक धीरे धीरे पावरफुल होने लगा। 550 में इसने कदम्ब शासक हरिवर्मन को हरा दिया और बादामी में एक स्वतंत्र चालुक्य साम्राज्य की स्थापना की। अपनी प्रभुसत्ता को शामिल करने के लिए, को साबित करने के लिए अश्वमेध यज्ञ किया। बादामी के अभिलेख में इसके बारे में जानकारी मिलती है। एहोल, बादामी एवं पत्तकल के बृहत हिंदू मंदिर बनवाए और अभिलेखों में इसे सत्याश्रय और वल्लभ तथा धर्म महाराज बताया गया है।
ठीक है, कोई डाउट? किसी को कोई डाउट नहीं। वेरी गुड। दूसरे महाराज से मिलते हैं, दू, दूसरे महाराज से मिलते हैं, बट इनके बारे में भी हम जानकारी वहां से उठा लाते हैं। पहले जो लिखा है वो एक्चुअली मैं जब बाद में पढ़ रहा था तो मुझे थोड़ी सी एक्स्ट्रा जानकारी ये मिली, तो इसलिए मैंने इंक्लूड कर ली। चलो, सब्जुगेशन ऑफ, ये वैसे ये सारी चीज़ें लिखी हैं, अगर लिखी हैं तो फिर कोई ज़रूरी नहीं है, कंट्रोल सी। और अगर ये सारी चीज़ें लिखी हैं, चलो ये रहा, नहीं नहीं, यहाँ पे इसको भी इंक्लूड कर लो। देखो ठीक है, अब ये देखिए, अब जैसे ही Pulakeshin I की मृत्यु हुई तो उसके बाद उसका बेटा बैठा गद्दी पे। बेटे का नाम क्या है भाई? बेटे का नाम है Pulakeshin I के बेटे का नाम है Kirtivarman प्रथम। Kirtivarman प्रथम। Kirtivarman ने पांच से लेके 566 से लेके 597 एडी तक राज किया। ये कौन था? Pulakeshin प्रथम का बेटा था, उत्तराधिकारी था, Pulakeshin प्रथम का पुत्र था। और इसने क्या किया? इसने अपने किंगडम को खूब ज्यादा, खूब बढ़ाया। इसने क्या किया भाई? इसने कदम्बों को हराया, कदम्बों को। Wars against the Kadambas of Banavasi and Nal of Bastar. इसने क्या किया भाई कि इसने, एक मिनट, इसमें आपके बनवासी के, इसने कदम्बों को हराया, बनवासी के कदम्बों को। उसके बाद नलवाड़ी के नलों को हराया, नलवाड़ी के नलों को हराया। नलवाड़ी का बस्तर, बस्तर वाला जो इलाका है, एमपी, एमपी में पड़ता है, छत्तीसगढ़ में, बस्तर छत्तीसगढ़ में पड़ता है, बताइएगा। तो इनको नलों को हराया। फिर इसने साउथ कनारा, अब कनारा जो है ये हमारे कनारा में अलूप थे, अलूप। तो यहां पे देखो हम अच्छे तरीके से लिखते हैं। ये लोग एक जैसे नाम क्यों रखते थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बस्तर is in Chhattisgarh, हाँ, और बहुत ही अभी माओवादियों के लिए बहुत ही हॉटस्पॉट है, राइट हर्ष जैन? हाँ, देखो ये लोग अपना नाम इस प्रकार से क्यों रखते हैं, क्वेश्चन है। ये सीधी सी एक बात है कि आपने देखा होगा कि Kirtivarman I है और बाद में चल के कीर्ति, अच्छा आप भी छत्तीसगढ़ से हैं, ओके हाँ, सो वो माओवादियों का गढ़ है अभी। सो आप देखोगे कि Kirtivarman I भी है और बाद में जाके आपको Kirtivarman II भी मिल जाएगा। ऐसा लोग क्यों नाम रखते थे? तो देखो मैं Yeshwant Singh हूं। अब मुझे भाई, मुझे हमेशा इस बात का लगता है कि मेरे से बहुत महान मेरे पिताजी थे। मैं आज भी मैं काफ़ी अच्छी सर्विस में हूँ केंद्र सरकार की, लेकिन कहीं पे भी जाता हूँ तो लोग मुझसे क्या कहते हैं, हाँ छत्तीसगढ़ है बिल्कुल। तो लोग मुझसे क्या कहते हैं भाई, लोग मुझे Yeshwant Singh को उनके कामों की वजह से नहीं जानते, मुझे जानते हैं मेरे पिता की वजह से। लोग कहते हैं भाई हेमंत सिंह के बेटे हैं, तो मुझे थोड़ी सी इज्जत ज़्यादा मिलती है। तो मुझे हमेशा इस बात का वो रहता है, हमेशा इस बात का ये रहता है कि यार मतलब मैं कि मैं कुछ भी हो जाऊं, I cannot be my, I cannot be famous और I cannot be good like my father. मुझे इस प्रकार से फील होता है। तो मैं क्या होऊंगा, हो सकता है कि मैं ये कहानी अपने बच्चों को बताऊं और मेरे बच्चों में से कोई अपने दादा की कहानी सुन के इतना मतलब खुश हो कि वो अपने बच्चों का किसी का नाम हेमंत सिंह ही रख दे। तो यही काम होता था। लोग जो फेमस होते थे, प्रख्यात होते थे, जिनके ऊपर गर्व करते थे, उनका नाम रख लेते थे। राइट सालू कांति सिंह, ऐसा ही है बिल्कुल। मतलब आपको जो भी व्यक्ति अपने फैमिली में बहुत पसंद होगा, अरे वो तो बड़े महान थे, तो बोला अब मैं बेटे का नाम रखूंगा, हो सकता है बेटा मेरा उतना ही महान हो जाए। ऐसा होता है, the people do like this, right. तो अब देखो, अब हम बात करेंगे कि भाई Kirtivarman I Pulakeshin प्रथम के बाद गद्दी पे बैठा और उसके बाद इसने क्या किया, इसने चालुक्य साम्राज्य को और भी ज्यादा विस्तार किया। विस्तार कैसे किया, तो इसने क्या किया भाई, कदम्बों को हराया, कदम्बों को हराया। उसके बाद बस्तर के, बस्तर के नलवाड़ी है, नलवाड़ी, नलवाड़ी, बस्तर के नलवाड़ी के नलवंश को हराया। उसके बाद और किसको हराया, तो दक्षिणी, दक्षिणी कनारा के, दक्षिणी कनारा, दक्षिणी कनारा भी कर्नाटक में ही है, बिल्कुल, दीप्ति भी ऐसा चाहती हैं, तो हो सकता है कि दीप्ति, दीप्ति, दीप्ति का आगे चल के कोई स-, संतान हो, वो उसका नाम रख देना जो मतलब जो आपके मामा जी हैं उनके जैसा, ऐसा लोग करते हैं, दिस हैपेंस। सो दक्षिणी कनारा, और ये भी कहाँ है, ये भी कर्नाटक में ही है। तो दक्षिणी कर्नारा के आपको अलूपों को हराया, अलूप, अलूपों को हराया भाई। और किसको आह-, ये हराया? बिल्कुल सही बात है कि कोई भी नाम से नहीं बट अपने काम से महान होता है। बट ऐसा होता है, this is a general thinking कि लोग सोचते हैं कि उसका नाम महान था। बिल्कुल सही बात कहा अजय ने कि सोचते हैं कि अगर उसका नाम महान था तो उन नामों में जरूर ही कोई अच्छी बात है। अच्छा ये बताओ, कितने लोग, कितने लोग का नाम अगर रख दिया जाए कि भाई इसका नाम विभीषण है, विभीषण नाम कोई पसंद करेगा? कोई नहीं पसंद करेगा, <laughs> राइट। कितने लोग पसंद करेंगे कि मेरा नाम रावण है? बहुत कम लोग पसंद करेंगे। बोला कि ओके आपका मेरे बेटे का नाम कंस रहेगा, कोई नहीं पसंद करेगा। क्यों? क्योंकि लोग सोचते हैं, वैसे नाम में कुछ नहीं है, लोग सोचते हैं कि वो बुरा व्यक्ति था तो अगर इसका मैं नाम रखूंगा, बुरा नाम रखूंगा तो हो सकता है वैसा हो जाए, ठीक है, हाँ, वैसा ही, हाँ बिल्कुल। रावण तो महान ज्ञानी था, रावण एक बहुत बड़ा ब्राह्मण, कहते हैं कि युद्ध के बाद राम ने लक्ष्मण को भेजा कि जाओ उससे विद्या सीख के आओ। बट कोई भी, कोई भी अपने बच्चे का नाम रावण या कुंभकर्ण या कंस, हाँ, या फिर हिरण्याक्ष, हिरण्यकश्यप, कोई नहीं रहना चाहेगा। लोग बेटे का नाम प्रहलाद जरूर रखे, रख लेंगे, राम रख लेंगे, कृष्ण रख लेंगे, राइट। <laughs> हाँ, तो लोग ऐसा काम कर लेते हैं। सो दक्षिण कराना कर्नाटक अलूपों को उसने हराया। उसके बाद देखो मौर्य चीफ ऑफ कोंकण। अब ये मौर्य जो है, जैसे पुराने मौर्य तो काफी पहले थे, पुराने मौर्य काफी पहले थे। अब हो सकता है कि कोंकण, कोंकण कहाँ है? कोंकण गुजरात वाले हिस्सों में होता है, गुजरात में है या महाराष्ट्र में है? महाराष्ट्र में है। कोंकण कहाँ है? महाराष्ट्र। कंफर्म कीजिए। Konkan is in Maharashtra, Goa Konkan. तो कोंकण के क्षेत्रों में बताइएगा। मैं तब तक के लिए महाराष्ट्र लिख रहा हूं, अगर गलती होगा तो आप लोग से मैं चेंज कर दूंगा। महाराष्ट्र, वेरी गुड। तो कोंकण के क्षेत्रों में बाद में कुछ राजा हुए होंगे, कोंकण कोस्ट है, वेरी गुड, तो महाराष्ट्र में है। तो कोंकण के क्षेत्रों में जो कुछ राजा हुए जो अपने आप को क्या कहते थे? मौर्य कहते थे। तो कोंकण के क्षेत्रों में मौर्य शासकों को हराया। अब इसको मत बोल देना सर मौर्य तो वो पुराने वाले थे, वो भी थे। जैसे मैं खुद को कह रहा हूं कि भाई मैं परिहार हूं, प्रतिहार हूं, हाँ द ग्रेट प्रतिहारास, वैसे ही ये होंगे कोई मौर्य जो कहते होंगे अपने आप को मौर्य, ठीक है। नहीं स्टक तो अभी नहीं कर रहा है, हाँ आपका ही है। वैसे यहाँ पे बारिश हो रही है, बहुत तेज बारिश हो रही है, तो हो सकता है कि नेटवर्क थोड़ा लोगों का डाउन हो, ठीक है। कि क्षेत्रों में मौर्य शासकों को हराया, इतने लोगों को भाई इसने हराया था। ये हो गया Kirtivarman I के बारे में। लेकिन इसके बारे में हमें जानकारी कहां से मिलती है, तो इसके बारे में जानकारी हम देख लेते हैं। तो कीर्ति वन के बारे में जो जानकारी है उसके बारे में विस्तृत जानकारी हमें मिलती है Mangalesha के अभिलेख, Mangalesha के अभिलेखों से। सो हम लिखेंगे the Mahakuta, the Mahakuta inscription of, inscription of Mangalesha. Mangalesha इसके बाद गद्दी पे बैठा है। Mangalesha gives the detail of, the details of Kirtivarman's, details of his victory, नहीं, Kirtivarman's one victories, Kirtivarman's one, Kirtivarman's victory. भाई सीधी सी बात है कि जो हमारे Mangalesha के महाकूट अभिलेख, जब भी आप बात करेंगे, whenever you write answer, क्योंकि आप लोग का आंसर अब सबका आंसर सुधर गया है, काफी काफी अच्छा हो गया, ठीक है।
हाँ काफी अच्छा हो गया है। तो अब आप लोग क्या करोगे, कभी भी आंसर लिखोगे तो कोशिश करो कि वहां पे जब भी किसी के बारे में लिखो तो उसके साक्ष्यों को बताओ कहां पे लिखा गया है, ठीक है। तो Mahakuta inscription of Mangalesha give the details of Kirtivarman victory. Kirtivarman के विक्ट्री के बारे में, जीतों के बारे में महाकूट के अभिलेख बताते हैं, ठीक है, ओके। अब हिज, अब इसका एम्पायर महाकूट, Mangalesha के महाकूट, वन मिनट, अभिलेख Kirtivarman के, Kirtivarman के विजयों के बारे में बताते हैं, विजय के बारे में बताते हैं। बहुत ही महान शासक था, बताते हैं। क्लियर है? ओके। अब और भी चीजें हैं भाई, सीधी बात है। दूसरा, इसके बारे में बहुत खास खास ये बातें हैं। His empire, his empire included कौन कौन सी जगह? Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh, areas of Maharashtra. Maharashtra आपने देख लिया कौन सी जगह थी? कर्नाटक, कोंकण का क्षेत्र, ये कर्नाटक में तो थे ही, कर्नाटक एंड कौन सा? आंध्र प्रदेश, थोड़ा सा एमपी छत्तीसगढ़ वाला भी हिस्सा आंध्र प्रदेश। और इसको क्या कहते हैं? He is known as the first builder, builder, builder of Vatapi. Vatapi का पहला निर्माता कहा गया है इसको। देखो कितना सुंदर है, ठीक है। Because he built, सिर्फ युद्ध में ही आगे नहीं था, कई सारी चीजें, नगर, ठीक है। He builds beautiful city, uh, uh, he built many beautiful temples, beautiful temples and buildings in Vatapi. लो भाई, इसके बारे में ये पूरी जानकारी हो गई। तो हम कहते हैं कि कीर्तिवर्मन इसके साम्राज्य में, इसके साम्राज्य में महाराष्ट्र, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश के हिस्से शामिल थे। ठीक है, इसे वातापी का प्रथम निर्माता कहा जाता है। और क्या है, क्योंकि इसने वातापी में कई सुंदर मंदिरों, भवनों का निर्माण कराया। हाँ प्लीज हर्ष जरूर लिखिए, आज भी हम क्वेश्चंस वो कर रहे हैं। दीप्ति डोंट वरी, आपका आंसर गलती नहीं हो रहा है, वो क्वेश्चन ही ऐसा था।
मैं क्या कर रहा हूं आप लोगों को धीरे धीरे अब मतलब थोड़ा मुश्किल, मैंने कभी इससे पहले आपको नहीं कहा था कि आप अपने आंसर में आ, ये क्या नाम है साक्ष्यों को लिखिए, बट अब मैं कह रहा हूं क्यों? क्योंकि किसी चीज का बेहतर होना एक क्रमिक प्रक्रिया है। हम जो ह्यूमंस अभी इतना लैपटॉप पे बैठ के पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं, हम ऐसे नहीं थे। एक क्रमिक प्रक्रिया होती है, इसलिए। ओके, बहुत अच्छा हर्ष। तो आपको कैसे लगी क्लासेस? जो सारी क्लासेस आपने पहले की ली वो कैसी क्लासेस लगी? ठीक लगी होंगी। उसके पहले की भी क्लासेस हैं जो अनअकैडमी पे हैं, बट वो वहाँ वो लगेंगे सब कॉल करने <laughs> राइट? तो उस चीज़ का ध्यान देना। चलो, तो साक्ष्य क्या है? साक्ष्य है, ओके वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। जैनों के भी बारे में पढ़ा होगा आपने। तो अब हम देखते हैं Mangalesha. Mangalesha, अब भाई Kirtivarman प्रथम की जब, Kirtivarman प्रथम का जब डेथ हुआ, वेरी गुड, चलिए सब कुछ बढ़िया से देख लिया है। सो Mangalesha, Mangalesha उसके बाद गद्दी पे बैठा। Mangalesha कौन है? क्या ये भाई है? नहीं, भाई नहीं है। Mangalesha आ, ये बेटा नहीं है, भाई है। Mangalesha was the brother of, brother of Kirtivarman. Mangalesha जो है Kirtivarman का भाई था, भाई था। अच्छा, डेटा खत्म हो गया। Mangalesha कौन था भाई? Mangalesha हमारा Kirtivarman का भाई था। अब Kirtivarman की हो जाती है हत्या। Kirtivarman was murdered. Once the Kirtivarman was murdered, his brother, brother उसका छोटा भाई Mangalesha गद्दी पर बैठा। अच्छा, आप लोगों को मैंने बताया है एक सिद्धांत होता है प्राइमोजेनिचर, कई बार बताया है। आप में से कौन बताएगा कि प्राइमोजेनिचर का सिद्धांत क्या होता है? प्राइमोजेनिचर, एनीवन? हर्ष, दीप्ति, कांति सिंह, शालू, बताइए सब लोग। प्रजापत साहब, अजय, सब लोग बताइए, किसी को पता है प्राइमोजेनिचर क्या होता है? Anshika, anyone? Primogeniture, who is going to tell this?
मैं आपके जवाब का वेट कर रहा हूं, क्या कोई बताएगा? चलो मैं ही बताता हूं, ठीक है। प्राइमोजेनिचर, अंशिका याद है? बड़ा भाई के रहते हुए छोटे भाई का शासन करना, ना उल्टी बात कह रही हैं आप, उल्टी बात कर रही हैं। प्राइमोजेनिचर क्या है? हमेशा बड़ी संतान ही गद्दी पर बैठेगी, गद्दी पर बैठेगी, राइट। अब देखो राम लक्ष्मण यही है प्राइमोजेनिचर, मतलब हमेशा बड़ी संतान ही गद्दी पे बैठेगी। ये यूजुअली हमारे हिंदू धर्म में ऐसा लोग मानते थे कि भाई बड़ी संतान को ही गद्दी पे बैठना चाहिए, राइट। तो कीर्तिवर्मन गद्दी पे बैठा, उसके बाद भाई का कोई हक नहीं है, भाई लोग साथ साथ में, साथ साथ में रहेंगे, शासन प्रशासन में देखेंगे। फिर भाई की अगर मृत्यु हो गई, बड़ा भाई अगर मर गया, तो गद्दी पे फिर बेटा ही बैठेगा, जो राजा का बेटा ही गद्दी पे बैठेगा। तो अगर Kirtivarman, Kirtivarman की मृत्यु हो गई तो उसके बाद उसका बेटा Pulakeshin I गद्दी पे बैठना था, राइट। कीर्ति Pulakeshin I को गद्दी पे बैठना था, लेकिन Pulakeshin I भाई छोटा सा था, बच्चा था, अभी माइनर था, right. So Pulakeshin two, Pulakeshin II को गद्दी पे बैठना था। अब लेकिन बहुत बच्चा था, इसलिए हम देखते हैं कि गद्दी पे कौन बैठा, गद्दी पे उसका भाई Mangalesha बैठा। लेकिन Mangalesha जब गद्दी पे बैठेगा तो वो एक सिर्फ रीजेंट बन के बैठेगा। रीजेंट मतलब कि राजा के बदले शासन करने वाला, राजा के बदले शासन करने वाला। वो कोई राजा नहीं है, राजा के बदले थोड़े समय के लिए उसको बैठाया गया है। जैसे ही ये गद्दी पे बैठेगा तो उसको हट जाना है। क्लियर है? राजा के बदले शासन करने वाला। तो Mangalesha भाई गद्दी पे बैठा, और Mangalesha भी काफी पावरफुल था। Mangalesha ने कहते हैं कि बहुत सारे हिस्सों पे अपना, Mangalesha भी बहुत ही विस्तारवादी था। 597 से लेकर के 609 एडी तक इसने शासन किया, यानी कि कुल मिला के कितने साल, 9 और इधर 3, कुल मिलाकर के इसने 13 साल तक शासन किया। अब ये भी जो था बहुत ही विस्तारवादी था, विस्तारवादी। तो इसने क्या किया भाई, he was a विस्तारवादी था।
इंपीरियलिस्टिक था। So Mangalesha was, Mangalesha was imperialist, यानी साम्राज्यवादी था, इंपीरियलिस्ट। Mangalesha भाई बहुत ही साम-, साम्राज्यवादी था। गुजरात, खानदेश, मालवा, राइट, और मालवा के में स्पेशली कलचुरी, कलचुरी शासक थे। इन सब के ऊपर उसने अटैक किया। और कहते हैं कि अटैक जो इसने किया ये बहुत लंबे समय तक नहीं रहा, बट इसके जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, तो इससे Mangalesha was imperialist. It is evident, रुको इंपीरियलिस्ट हम बाद में लिख लेते हैं भाई, सीधी बात है जब अटैक कर रहा है तो इंपीरियलिस्ट होगा। सो इट इज एविडेंट, इसने इतने जगहों पे अटैक किया है, ये कहां से जानकारी मिलती है, तो it is evident from the Aihole, Aihole inscription. वहां पे जो ऐहोल में ऐहोल इंस्क्रिप्शन है वहां से इसकी जानकारी मिलती है। ठीक है, देखो मालवा, और मालवा में कौन थे, कलचुरी, कलचुरी शासकों पर इसने आक्रमण किया और उसको लूटा एवं लूटा। ठीक है, इसकी जानकारी, इसकी जानकारी हमें ऐहोल के अभिलेख से मिलती है। जानकारी कहां से भैया? ऐहोल के अभिलेख से। ठीक है, ओके। अब लूट कर रहा है, लूट कर रहा है, दो ही अटैक्ट, लूटा है लेकिन राज्य नहीं बढ़ा है। दो ही attacked and plundered money, attacked, plundered and looted money But there was no increase in his empire. भाई ऐहोल के इंस्क्रिप्शन में तो लिखा है कि गुजरात, खानदेश, खानदेश भी महाराष्ट्र में है, राइट। तो यहाँ यहाँ पे इसने अटैक किया था, लेकिन इससे क्या पता चलता है कि भाई कोई भी साम्राज्य में कोई भी वृद्धि नहीं हुई थी, यानी कि लूटता था जाके, लुटेरा था, ठीक है। इन्होंने, इसने इन जगहों पे, इन जगहों पर आक्रमण किया, उन्हें लूटा, लेकिन इसके साम्राज्य में, साम्राज्य के भूभाग में, भूभाग में में कोई भी वृद्धि नहीं हुई भाई, कोई भी वृद्धि नहीं हुई, जितना था उतना ही रहा, ठीक है, ओके। उसके बाद और इसने क्या किया, he got victory, he got victory in Konkan. Konkan में भी उसे विजय हासिल हुई। तो सीधी सी बात है, कोंकण में भी उसे विजय हासिल हुई, कोंकण में भी विजय हासिल हुई, ठीक है, ओके। और कौन था भाई इसके बारे में और विशेष जानकारी? तो और विशेष जानकारी यहाँ पे मैं भूल गया और आपको वहाँ से उठा करके कॉपी करके मैं ले आता हूँ, डोंट वरी, एक मिनट रुकिए। यहाँ पे मुझे पहले ही उठा के लाना चाहिए था।
जस्ट डोंट वरी, ये रहा, ये, हाँ, फिर हम ये आते हैं चालुक्यास। एक मिनट, जस्ट डोंट वरी, ये क्या हुआ, ये रुक गया, ठीक है, कोई बात नहीं। और देखो, और इसके बारे में क्या जानकारी भाई, ही assumed the titles of Ururan Prakrama, इसने उरुरन परिक्रमा की भी उपाधि धारण की, उरुरन परिक्रमा की उपाधि धारण की। बताइए, ये एक्चुअली, हाँ, इसने कौन, नहीं नहीं नहीं, वो क्या हुआ था, मैंने कॉपी किया था, वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था, डोंट वरी, अभी हो गया। उरुरन परिक्रमा की भी इसने उपाधि धारण, हाँ हो गया है, ठीक हो गया है। इसके बारे में ये रहा, अब एक बार करेंगे तो शायद फिर से हो, हो गया, हो गया, ठीक है, ओके, ठीक। तो कोंकण में भी उसे विजय हासिल हुई। दूसरा, इसकी कौन-कौन सी उपाधियाँ हैं, इसकी उपाधियाँ कौन-कौन सी हैं, तो इसकी उपाधियाँ हैं, इसकी उपाधियाँ नहीं, इसने सबसे पहले देखो, इसने बादामी में वैष्णव मंदिर का निर्माण कराया। इसका मतलब क्या होगा? किस संप्रदाय को मानता था? वैष्णवों को मानता था। का निर्माण कराया, ठीक है, यानी कि वो वैष्णव था। इसने और कौन सी उपाधियाँ धारण की भाई? Assume the title of Urur Rana Parakrama. इसने उरुर राणा, राणा प्रक्रमा, उसके बाद से राणा विक्रमा, अब राणा विक्रमा, राणा विक्रमा, और कौन? परम भागवत, यानी कि खुद को भगवान विष्णु का भक्त बताता था ये परम भागवत की उपाधियाँ धारण की, उपाधियाँ धारण की। तो ऐहोल के अभिलेख से जानकारी मिलती है। और क्या इसने और क्या किया भाई? तो एक विशेष काम इसने किया है। तो देखो कौन सा काम भाई, कीर्तिवर्मन महाकूट का अभिलेख इसी ने लिखवाया है। महाकूट का अभिलेख, Mahakuta inscription was, uh, Mahakuta inscription was written in his time. इसी ने लिखवाया भाई महाकूट का अभिलेख। यहां साइड में लिख दूं मैं, छोटा आएगा। महाकूट का अभिलेख इसी ने लिखवाया है, छोटा लिखेगा लेकिन आप लोग शायद न देख पाओ, तो डोंट वरी, पीडीएफ में दिख जाएगा। यहां नीचे लिख दे रहा हूं। या Mangalesha ने, Mangalesha ने महाकूट अभिलेख लिखवाया। बस इसके बारे में इतना। अब यहां पे एक बात जानने लायक है कि भाई Mangalesha गद्दी पे बैठा भाई के मरने के बाद, भाई के मरने के बाद गद्दी पे बैठा क्यों? क्योंकि Kirtivarman का बेटा, Kirtivarman का बेटा Pulakeshin II काफी छोटा था, बच्चा था, इसलिए भाई ने गद्दी संभाली। अब भाई ने गद्दी संभाली तो यह भी इंपीरियलिस्ट था। इसने क्या किया, गुजरात पे, खानदेश पे, मालवा के कलचुरी शासकों पे अटैक किया, जैसा कि ऐहोल के इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है। ऐहोल के अभिलेख में ये बातें लिखी गई हैं कि इसने क्या किया, इसने अटैक किया, ऐहोल इंस्क्रिप्शन, राइट। वैसे इस अटैक से उसके साम्राज्य में वृद्धि नहीं हुई, लेकिन उसने खूब ढेर सारा रुपया धन लूटा वहां से, राइट। उसको जो दूसरी विजय मिली वो कोंकण वाले क्षेत्रों में मिली, महाराष्ट्र वाले क्षेत्रों में। क्लियर है? ये वैष्णव संप्रदाय को मानता था हिंदू धर्म के, इसलिए इसने बादामी में वैष्णव मंदिर का निर्माण करवाया। इसने उरु राणा प्रक्रमा, राणा विक्रमा परम भागवत की उपाधि धारण की थी। क्लियर है? Everything is very much clear here. Mangalesha ने महाकूट अभिलेख भी लिखवाया है। डोंट, इसको नहीं भूलना है कि महालेख अभिलेख ये हमारे Mangalesha ने ही लिखवाया है, महाकूट अभिलेख। और एक बार ये गद्दी पे बैठ गया तो जगह छोड़ने का नाम नहीं ले रहा था। भाई Pulakeshin II भी बड़ा हो गया तो बोला कि चाचा जी अब जगह छोड़िए, मुझे राजा बनना है, तो ये नहीं बनने दे रहे थे। तब Pulakeshin II ने क्या किया कि भाई पूरी गृह युद्ध की स्थिति आ गई, और फिर Pulakeshin II ने इनको गद्दी से हटाया और Pulakeshin II गद्दी पे बैठा, राइट। Pulakeshin II भैया हमारा गद्दी पे बैठा, लेकिन ये Mangalesha उतरने के लिए तैयार नहीं था, राइट। तो इनमें काफी लड़ाइयां भी हुई। Pulakeshin II गद्दी पे बैठा और Pulakeshin II जो है बादामी के चालुक्यों में सबसे पावरफुल था। He was the most powerful man, सबसे महान चालुक्य Pulakeshin II है। तो जब भाई महान चालुक्य आता है तो आपने वो एकता कपूर का सीरियल देखा होगा कि अब क्या होगा, महान चालुक्य के बारे में जाने, तब तक वो लिख देता है टू बी कंटिन्यूड। अब आगे की कहानी कल की कक्षा में हम लोग पढ़ेंगे Pulakeshin II के बारे में, राइट। अभी तक जो पढ़ाया किसी को कोई डाउट है बताइए। Pulakeshin II के बारे, बारे में हम कल पढ़ेंगे। अभी तक किसी को कोई डाउट है? एनीवन?
फटाफट एक बार रिकैप कर देते हैं, या इंग्लिश में, इंग्लिश में किसी को? ओके, अगर ये है तो फिर बताने की जरूरत नहीं है। चलिए दोबारा से भी नहीं बताने की जरूरत है। Pulakeshin I, Kirtivarman एवं Mangalesha. ओके, वेरी गुड, सबको क्लियर है। चलिए वेरी गुड, ठीक है। तो बाकी की कहानी, Pulakeshin II बहुत महान राजा था, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे। देखो कितना महान है, कई सारे पेजेस हैं, बाकी लोग के एक एक पेज, इसके बारे में बहुत सारे पेज, तो इसके बारे में हम कल पढ़ेंगे। कल फिर से वही सारी नॉर्मल क्लासेस होंगी, ठीक है। एंड, uh, सालू का थोड़ा भाई ये रहता है, इसलिए हम शाम वाली क्लासेस को सेवन थर्टी से ही रखेंगे, राइट। एट ओ क्लॉक हो जा रहा है, वो ना करके हम सेवन थर्टी से ही रखेंगे। सो आई होप कि अच्छा लगा होगा। और जो भी आंसर मैंने आपको दिया है पिछले क्लास में, मैं, मैं अभी उसको लिख दूंगा और उसको तुरंत ही आप लोग लिखिएगा। जो लोग भी देख रहे हैं please do write the answers. So जय हिंद एवरीवन, थैंक्स एंड जय हिंद। ओके। <laughs>